हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा है, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई लिखाई आप लोगों की चल रही होगी। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पूरे यूट्यूब पे दो दिन से आपको कल से और आज दो दिन से जब जहाँ पे देखिए वहाँ पे सिर्फ KVS permanent vacancy, KVS permanent vacancy ही चल रही है। तो दोस्तों, मैं भी सोचा कि एक इस पर थोड़ी सी वीडियो बनाऊँ कि जो भी भाई बहन हमारी तैयारी कर रहे हैं उनको कुछ फ़ायदा मिल जाए। आ, दोस्तों, सबसे पहले तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बताना चाहूँगा, वन पॉइंट फाइव ईयर अप्रॉक्स हो गया मुझे केवी में कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर के रूप में। तो जो भी मैं बातें आपको शेयर करूँगा इस वीडियो में तो वो जेन्युइन होगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपको केवीएस की वैकेंसी से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, कैसे मैं तैयारी कर रहा हूँ परमानेंट वैकेंसी के लिए, कौन कौन सी बुक फॉलो कर रहा हूँ, कौन कौन सी बुक पढ़ना चाहिए, सारी बातें आप लोगों के बीच में मैं शेयर करूँगा, जिससे आप भी फ़ायदा मिलेगा आपको भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। मेन बात करेंगे आज हम लोग KVS PERMANENT VACANCY 2022-23। तो दोस्तों, केवीएस की परमानेंट वैकेंसी आ चुकी है, जैसा कि आप सबको भी पता है। पीआरटी में सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड प्लस के करीब वैकेंसी है। इसी तरीके टीजीटी है, पीजीटी है, लाइब्रेरियन है, जेएसए, तो सारे पोस्ट के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। और क्या कब होगा एग्ज़ाम, क्या बीएड वाले एलिजिबल होंगे, क्या सीटेट फेल वाले भी एलिजिबल होंगे, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं, सीबीटी एग्ज़ाम होगा, कैसे करें तैयारी, कौन सी बुक अच्छी रहेगी, इंटरव्यू कैसे होता है, हम अभी आप लोगों से सभी बातों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, जैसा कि देखिए केंद्रीय विद्यालय संगठन हेडक्वार्टर के थ्रू ये नोटिफिकेशन आया, सभी लोग आप लोग देख भी चुके होंगे। तो देखिए केवीएस में क्या है कि ये सारे पोस्ट वाइज दिए हैं कि कौन सी कैटेगरी में, यूआर में कितना पोस्ट है, ओबीसी में कितना है, एससी में कितना है, एसटी में कितना है, ईडब्ल्यूएस में कितना है। तो टोटल 6414 पोस्ट आए हैं दोस्तों। केवीएस की प्राइमरी टीचर की जो वैकेंसी है छः हज़ार छः हज़ार कितना वैकेंसी आया है, छः हज़ार, ठीक है। ये देखिए टोटल छः हज़ार चार सौ वैकेंसी आई है, ठीक है। और इसका कब से एग्ज़ाम, मतलब फॉर्म फिलअप करना कब से है, पाँच दिसंबर से एग्ज़ाम होगा फॉर्म फिलअप करना, और लास्ट डेट है ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को, ठीक है। पाँच दिसंबर से हम लोग एग्ज़ाम करेंगे, मतलब फॉर्म फिलअप करना शुरू करेंगे, और ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को लास्ट डेट है। तो इसमें अभी ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है, पूरा डिटेल नहीं दिया है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं असिस्टेंट कमिश्नर के लिए पोस्ट, ये हम लोगों को काम के लायक है नहीं।
प्रिंसिपल के लिए, वाइस प्रिंसिपल के लिए, पीजीटी के लिए देखिए टोटल पोस्ट कितने पीजीटी के लिए, फाइव टोटल इनका पीजीटी का पोस्ट है चौदह सौ नौ पोस्ट है, ठीक है। और टीजीटी के लिए टोटल है तीन हज़ार एक सौ छिहत्तर पोस्ट, लाइब्रेरियन का है तीन सौ पचपन और प्राइमरी टीचर म्यूजिक का है तीन सौ तीन और फाइनेंस ऑफिसर का है सिक्स पोस्ट और असिस्टेंट इंजीनियर का है आपका टोटल दो पोस्ट, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का एक सौ छप्पन पोस्ट है, हिंदी ट्रांसलेटर का मात्र आपका टोटल ग्यारह पोस्ट है, सीनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट का टोटल पोस्ट है तीन सौ बाईस, जेएसए जो कि बच्चे आप जेएसए में भी फिल कर सकते हैं, तो जेएसए का पोस्ट है सात सौ दो। सारे फॉर्म फिलअप करने का डेट पाँच दिसंबर से स्टार्ट है और ट्वेंटी सिक्स दिसंबर को क्या हो जाएगा, लास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जो आपका ये आपका पे लेवल बताया कि किसका पे लेवल किस किस लेवल का है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए ये सारा तो डिटेल रहा। तो चलिए अभी हम लोग बात करेंगे कि एग्ज़ाम कब होगा। तो एग्ज़ाम दोस्तों जैसा कि प्रीवियस ईयर 2018 को देखते हुए ये एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि अप्रैल के स्टार्टिंग में आपके एग्जाम हो जाएंगे। इसलिए एग्जाम हो जाएंगे दोस्तों क्योंकि देखिए केवीएस अप्रैल या मार्च में भी एग्जाम करा सकता है, ठीक है, ज़्यादा टाइम आपको देगा नहीं। तो आपको ये मानकर चलना है कि एग्जाम क्या होगा, बहुत जल्द होगा। एग्जाम आपका क्या होगा, बहुत जल्द होगा। क्योंकि देखिए केवीएस में क्या है कि मैक्सिमम स्कूलों में कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर ही मतलब वर्क कर रहे हैं। तो केवीएस केवी के अंदर बहुत सारे टीचर की रिक्रूटमेंट खाली है, तो केवी कर सकती है कि जल्द से जल्द एग्जाम को करा कर इंटरव्यू लेकर पैनल लिस्ट बनाकर आपको अप्रैल नहीं तो जुलाई में जब स्कूल ओपन होते हैं उस टाइम तक आपको क्या करा देगी, ज्वाइनिंग दे देगी। तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि आपके अप, फॉर मार्च के लास्ट या अप्रैल के स्टार्टिंग में एग्जाम हो जाएंगे, मई जून तक इंटरव्यू होकर अप्रैल तक आपके ज्वाइनिंग हो जाएंगे। क्या बीएड वाले एलिजिबल होंगे? तो हम लोग बात करेंगे क्या बीएड वाले एलिजिबल होंगे। हाँ दोस्तों, बीएड वाले एलिजिबल होंगे। इसलिए बीएड वाले एलिजिबल होंगे क्योंकि केवीएस नोटिफिकेशन में ये बता चुका है कि बीएड वाले क्या होंगे, एलिजिबल होंगे, ठीक है। क्या सीटेट फेल वाले भी होंगे एलिजिबल? हाँ दोस्तों, जैसे कि अभी नोटिफिकेशन तो नहीं आया, प्रॉपर नोटिफिकेशन के बाद ही पता चलेगा कि जो सीटेट फेल वाले एलिजिबल होंगे कि नहीं होंगे। सीटेट फेल का मतलब ये है बेटा दोस्तों कि जो पहले सीटेट फेल हैं, जो अभी सीटेट का फॉर्म फिलअप किए हैं, यदि वो पास हो जाते हैं तो वे एलिजिबल हो जाएंगे। नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, ज़्यादातर चांसेस तो है नेगेटिव मार्किंग का ही, क्योंकि बात यही चल रही है। और हाँ दोस्तों, अगर नेगेटिव मार्किंग हो जाता है तो जो भी रियल कैंडिडेट हैं, जो मतलब सीरियस तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए बेनिफिशियल है। मैं भी चाहता हूँ कि नेगेटिव मार्किंग हो जाए। नेगेटिव मार्किंग नहीं होने पे रियल बंदे का कम नंबर भी आ सकता है और जो बंदा तुक्का लगाने वाला है उसके भी ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। तो दूसरी टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे सीबीटी एग्जाम। तो दोस्तों इस बार का जो एग्ज़ाम है, सारे एग्ज़ाम मैक्सिमम अब तो सीबीटी होने लगे हैं, तो सीबीटी एग्ज़ाम को लेकर आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आप मॉक टेस्ट देते रहेंगे, टेस्ट बुक पे बहुत सारे मॉक मिलते हैं। मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मैं कैसे तैयारी कर रहा हूँ, मैं अपना स्कोर कार्ड भी आप लोगों के बीच में शेयर करता रहूँगा।
और कैसे करें तैयारी, कौन सी बुक अच्छी रहेगी। दोस्तों अलग से आपको कोई बुक लेने की ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब पे बहुत सारे कोर्स, आपका मन, आपके पास पैसे हैं, आपके पास टाइम, आप कोर्स ले सकते हैं। लेकिन जैसे अगर जो जैसे मैं हूँ, मैं तो आप टीचिंग भी कर रहा हूँ, पढ़ाई भी करा रहा हूँ स्कूल में, तो मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम तो है नहीं, मैं अलग से मैं कोर्स नहीं लूँगा। लेकिन जो भी बंदे मैथ, इंग्लिश, एसएससी लेवल की तैयारी आपको तो करना ही करना पड़ेगा, क्योंकि कंपटीशन बहुत टफ होगा। तो आप लोग मैथ के लिए एसएससी का प्रीवियस ईयर लगाइए जितना ज़्यादा लगा सकते हैं। इंग्लिश भी एसएससी का प्रीवियस ईयर सॉल्व कीजिए, ठीक है। और करेंट डेली देखिए, करेंट तो देखना ही पड़ेगा। हिंदी इंग्लिश कॉमन है, हिंदी इंग्लिश आना आना है, जीएस आना है, मैथ आएगा, रीजनिंग आएगा, कंप्यूटर आएगा, ये सारे सिलेबस के अंदर तो आने आने, चाहे सिलेबस में चेंजमेंट थोड़ा बहुत जो भी होगा। और पेडागॉजी, पेडागॉजी के लिए हिमांशी सिंह का बुक और अध्ययन मंत्र वाली बुक, कोई भी बुक आप ले लीजिए, बेस्ट बुक है। मेरे पास तो दोनों बुक है, मैं उन दोनों बुक से पढ़ता हूँ। यही सारी बातें करना था आप लोगों के बीच में। और दोस्तों जैसा कि मैं लिखा हूँ केबी टीचर के साथ, तो मैं एज ए कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर दो साल से मैं हूँ केबी विद्यालय में, केंद्रीय विद्यालय में। तो जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, अगर आप लोगों को कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो आप मैसेज कर सकते हैं दोस्त। ठीक है दोस्तों, तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको एग्जाम से रिलेटेड हो या, या कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर की वैकेंसी कब आती है, जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप हमारे इस मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। तो आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।